हालो डियर स्टुरेंट्स कल जैसे के हमने इंट्रोड़क्शन टू पार्टनर्शिब में दो सम सीखे थे अभी हम उसको यागे कंटिन्यू कर रहे हैं कुश्चन नमबर हम 4 कर रहे हैं आप टेक्स्ट बुक निकालिए उसमें कुश्चन नमबर 4 देखिए टोटल जो प्रॉफिट है कंपणी का 68,000 है और सब भी पार्टनर्स को जो तीनों पार्टनर है जो उनके नाम इस प्रकार है राजकुमार, कौश्चन और शर्मा ये जो तीनों पार्टनर हैं उनको प्रॉफिट में कितना शेयर मिल दा है उसके लिए अंदर आप सम में देखोगे तो प्रॉफिट और लॉज का रेशो भी दिया हुआ है 15, 10, 9 तो किस तरह हम उसको सॉल करेंगे बोड पे देखें देखें ये तीनों पार्टनर है हमारे राजकुमार, कौशिक, और शर्मा जो तोटल प्रॉफिट है 68, 68, 68 इनको 15, 10, 9 में डिस्टिबूट करना है मलब इन्टू 15 डिवाइड में तीनों का टोटल रखेंगे जो होगा 34 फिर जैसे कौशिक का भी इसी परकार इन्टू 10 डिवाइड में टोटल इसी परकार शर्मा का भी इन्टू 9 डिवाइड में टोटल 34 ध्यान अखना है प्रॉफिट Profit and Loss Ratio जो दिया हुआ है उसमें Solve करना है अगर वो रेशो नहीं दिया है तो वन डिवाइड में डिवाइड स्टू 11 डिया ओता है तो वन डेशू वन डिवाइड में कोशिक करने के लिए निएनि होता है तो ध्यान रखना आप कि कौन सा रेशो है profit and loss ratio होना चाहिए नहीं है तो 1 ratio 1 ratio 1 लेना है अभी इस sum में तो profit and loss ratio दे दिया है 15, 10 and 9 उसमें हमने ये distribute कर दिया इस तरह तीनों partner को कितना कितना amount profit में से मिलेगा हमको पता चल गया अभी हम आगे next sum लेते हैं अब हम आगे का sum देखेंगे जिसे के question number 4 में आपके सिखाया अभी हम question number 5 कर रहे है मेहता receives his share 4 times of Pandya while बाचपाई receives half share of मेहता profit of firm at the end of the year is 87,500 determine the share and profit of each partner देखे students इसमें क्या है कि profit and loss ratio दिया नहीं हुआ है हमने आगे वाले sum में देखा तो profit and loss ratio दिया गया था इस sum में profit and loss ratio नहीं है तो सबसे पहले हमें profit and loss ratio को बनाना पड़ेगा according to instruction given by the sum कौन सी instruction है sum में हम उसको देखें partner मेले कितने हैं वो न की कीजिए तीन partner है मेहता, पंड्या and बाचपाई अब दीरे दीरे question को पढ़ते हैं और समझते जा रहे है मेहता receives his share four times of pandya मेहता को pandya का four time मिल ला है मतलब अगर मेहता को एक रुपया मिल ला है तो sorry अगर pandya को एक रुपया मिल ला है तो मेहता को four time मतलब उससे चार गुना मिल ला है देखिए हम एजिम करते हैं कि pandya को एक रुपया मिल ला है वन लुपीस तो मेहता को उसका four time मिल ला है मतलब four time मतलब one को अब multiply करें four तो आएगा four मतलब मेहता को जो receive हो रहा है वो four है आगे हम परें while बाचपाई receive half of share of मेहता बाचपाई को मेहता का half मिल ला है तो four मिल ला है देखिए यहां पर मेहता को तो उसका half कितना होगा two तो बाचपाई को मिलेगा two तो आपका profit and loss ratio बन जाएगा यहां पर four one two समझ में आया आपको कैसे किया मैंने मेहता को पंज़ा का four time मिल ला है तो मैंने एजिम किया कि पंडिया को मान लो 1 मिल राए तो 4 time my UPelen 1 को आप 4 से एड़ू करो तो मेहTuch को 4 मिलेगा और बाच पाई को मेहTuch का 1 मिल राए यह यहली करेंगे टो 2 आएगा Sum आप कुछ भी कर सकते हो जासे कि यहां पर पंज्या को आप एजिम कर लो 2 तो महता को कितना मिलेगा 4 time मलब 2 का 4 time करो तो answer आएगा 8 और बाचपाई को महता का half यानि यहाँ पे हो जाएगा 4 तो इस तरह आप ratio बना सकते हो जिसे मैंने पहले बनाया 412 फिर मैंने बनाया 824 ratio आप कोई भी बना लो किया है 87500 जिसे हमने अगले सम में किया तीनों का profit में लिख दिया total profit लिखा है अभी इनको कितना share मिलेगा वो हम समझ रहे हैं into कौन सा ratio है 4 divide में क्या करेंगे total 4 और 1, 5 और 2, 7 इसी तरह पंज्या को multiply 1 divide में क्या करेंगे 7 इसी तरह बाचपाई को into 2 divide में total 7 तो तीनों को मिल जाएगा